और लखीमपूर की बात करने यहाँ पर किसानों करदना प्रदर्शन जारी ये प्रदर्शन 21 अगस तक चिलेगा उस प्रदर्शन में शाविल होने के लिए किसान नेता राकेश टिकैद भी पहुंच गए हैं उनसे बातचीत की हमारे सहयोगी ने सुनवा देया किसान नेता चौधरी राकेश टिकैद मेरे साथ बात करूंगा तिरंगा विल्कुल पहने हुए हैं और तिरंगा तो यहीं तिरंगा तो हमारे दिलू में हैं आज ये बड़ा अंदोलन करने जा रहा है 75 घंटे का जो धरना पदर्शन का कारका मैं आपका उसको उसको किस किन म कि वो पूरे देश को पता है दुखत घटना थी और एक किसम से जंग्या प्राद था वो वो नहीं होना चाहिए था और आज भी हमारे लोग जेलू में बंद हैं उनके परिवारू की क्या इस्तिती है अजे मिस्रा टैनी अपने पदपे बादस्तूर है एक सोबीस भी का मुलजी में है तो यह संयुक्त मोर्चे ने निर्ने लिया कि हम 75 घंटे क्योंकि आजाद्धी का जस्म मना रहे हैं हम 75 विशाल में तो हम 75 घंटे लखिमपूर खिरी में रहेंगे और यहां पर धरना देंगे अपनी बात्चीत करेंगे उन परिवारों से मिलेंगे आधिकारियों से मिलेंगे वकिलों से मिलेंगे उन सब से मिलेंगे जब तिकुनिया कांट हुआ था उसके बाद आप आये थे मुझे अच्छी तरह याद है मैं भी इस घटना का कवरिज कर रहा था और आपने कुछ मांगों को ले करके वहाँ परशासन के और पुलिस का धिकारियों से बात की थी उनमें से ज़्यादा तर मांगे पूरी होने के बाद में आपने लोगों को समझाया था अंदोलन रोका था उसमें एक मांग ये तब भी थी आपकी कि अजब मिश्रा टेनी को बरखास किया जाए उनके खिलाफ रिपोर्ट दर्ज की जाए ये सारी चीज़ें तब भी थी तो सरकार मुलजीम को बचाना चाहती है और हमें के जो मुलजीम है कानून सब के लिए बराबर है जिसने जो काम करा है जितना जिसम का योगदान है जिसने जो करम कांड करा तो उसना परसाद उसको मिलना चाहिए जो आपकी मांग थी उस वक्त आपने पुर्जोर तरीके से उठाई थी आज दुबारा से अक्टूबर के बाद एक साल हो रहा है लगबद ये अचानक से बात कही जा रही कि अचानक फिर वही मांगे लेकर के धरना परसन हो रहा है है हम समय समय पर उठाते रहें और जहां पर भी हमारी मिटिंग होती है उसमें लखिमपूर खिरी का नाम जरूर आता है मांग तिकुनिया कांड के बाद से लगातार बनी हुई है जो अजे मिस्टेनी है उनको हटाने की मांग करते हैं करते रहेंगे कैमरामेन फैसल के साथ संजेत रिपाठी एबीपी निउज लखिमपूर खिरी एबीपी गंगा खबर आपकी जवाआपकी